नमस्ते दोस्तों, आज हम देसी चने की सब्ज़ी बनाएँगे, एकदम टेस्टी सब्ज़ी। ये खाने में बहुत टेस्टी लगती है और बनाने में बहुत ही आसान है। चलिए बनाना शुरू करते हैं। उसके लिए हमने ढाई सौ ग्राम चने को भिगो दिया था रात भर के लिए, अच्छे से फूल चुके हैं चने। अब इनको एक कुकर में डाल देना है। इनको सबसे पहले उबाल लेना। उबालने से सब्ज़ी बहुत टेस्टी बनती है। ऐसे भी बना सकते हैं, लेकिन पहले उबाल लेते हैं। थोड़ा सा सोडा डाल देते हैं, खाने वाला सोडा है, इससे बहुत अच्छे से चने फूल जाते हैं। अब थोड़ा सा नमक डाल देना है और पकते बहुत जल्दी हैं सोडा डालने से। अब दो गिलास पानी डाल देना है, जिससे अच्छे से पक जाएँगे। अब ढक्कन लगा के छः सीटी आने तक पका लेना है। छः सीटी में बहुत अच्छे से चने पक जाते हैं। अब प्याज पीस लेना है और अदरक, मिर्ची, लहसुन पीस लेना है। इसको हम सिलबट्टे पे पीस रहे हैं। सिलबट्टे का पीसा मसाला बहुत टेस्टी लगता है। आप लोग मिक्सर जार में भी पीस सकते हैं। बहुत आसानी से पिस जाता है ये। देखिए कितना कलरफुल है और बहुत टेस्टी लगता है मसाला। एक बार इस तरह से पीस के बनाएँगे तो बहुत टेस्टी सब्ज़ी बनती है, क्योंकि इसमें पूरा महीन नहीं होता है, प्याज थोड़ा सा दरदरा ही रहता है। अब इसको एक कटोरी में निकाल लेना है। अब टमाटर पीस लेना है। हमने छः टमाटर ले लिया है मीडियम साइज़ के। टमाटर को भी छोटा छोटा काट लेना है, जिससे पीसने में भी आसानी रहती है और अच्छे से पिस जाते हैं। इसका छिलका भी अलग हो जाता है पीसते समय। देखिए छिलका अलग हो चुका है, इसको निकाल देना है। अब इसको निकाल लेना है थोड़ा थोड़ा पीसते जाना है, इस तरह से कटोरी में निकालते जाना है। देखिए कितना कलरफुल निकला है टमाटर। सिलबट्टे का पीसा मसाला बहुत टेस्टी बनती है सब्ज़ी। अब कुकर भी चेक कर लेना है। देखिए चने अच्छे से पक चुके हैं। बस इतना ही पकाना है। सोडा डालने से देखिए चने कितने अच्छे से फूल चुके हैं। अब इसको ढक के रख देना है। अब सब्ज़ी बना लेना है, उसके लिए कढ़ाई ले लेना है, सरसों का तेल डाल देते हैं। कोई भी तेल खाते हैं वो डाल सकते हैं। अब खड़े मसाले डाल देना है। खड़े मसाले में बड़ी इलायची, छोटी इलायची, दालचीनी, लौंग, जीरा और हींग डाल देना है और अच्छे से पका लेना है। अब प्याज डाल देना है और अच्छे से प्याज को भी भून लेना है। जितना अच्छे से प्याज भून जाता है वैसे ही टेस्टी सब्ज़ी बनती है। चलाते हुए धीमी आंच पे भून लेना, मसाला तैयार कर लेना है। सिंपल से ही मसाले लिया है, जैसे हल्दी पाउडर, धनिया पाउडर, लाल मिर्च, कश्मीरी मिर्च और थोड़ी सी कसूरी मेथी। नमक भी डाल दिया है। अब पानी डाल के मसाले को भिगो देना है, जिससे मसाला बहुत टेस्टी बन जाता है। मसाला अच्छे से फूल जाता है। देखिए प्याज भी अच्छे से पक चुका है। अब मसाला डाल देना है। मसाले को भी अच्छे से पका लेना है। अब ढक देते हैं, जिससे मसाला अच्छे से पक जाता है।
देखिए मसाला अच्छे से पक चुका है, तेल सेपरेट हो चुका है। थोड़ी देर चलाते और पका लेना है मसाले को, जिससे और अच्छे से पक जाएगा। अब टमाटर डाल देना है जो पीस के रखे थे, और टमाटर को भी अच्छे से पका लेना मसाले के साथ में। अब ढक देना है, जिससे अच्छे से पक जाएगा मसाला। अब चेक कर लेना है एक बार। बीच बीच में चलाते रहेंगे तो अच्छे से मसाला पक जाता है। देखिए मसाला अच्छे से पक चुका है। अब थोड़े से फूटे हुए चने डाल देते हैं। ये उबले हुए चने इनको फोड़ लिया अच्छे से, इससे ग्रेवी बहुत गाढ़ी हो जाती है और सब्ज़ी का टेस्ट बढ़ जाता है। अब चने डाल देना है और पानी डाल देना है। पानी नहीं अलग करना है क्योंकि पानी में बहुत अच्छा टेस्ट रहता है चने का, इसलिए पानी ज़रूर डालना है। अब अच्छे से मिक्स कर देना है। अब एक गिलास पानी और डाल देना है क्योंकि ग्रेवी बाद में गाढ़ी हो जाएगी। और अच्छे से चला देना। अब ढक देना है पाँच मिनट के लिए, जिससे सब्ज़ी अच्छे से पक जाएगी। देखिए कितना अच्छा कलर आ चुका है सब्ज़ी में। एक बार चला देना है और ग्रेवी भी परफेक्ट है। ये अभी ठंडी होगी तो और गाढ़ी हो जाएगी। अब थोड़ा सा छोला मसाला डाल देना और गरम मसाला डाल देना है, इससे बहुत अच्छी सब्ज़ी बन जाती है। एक बार और ढक देना है सब्ज़ी को, जिससे छोला मसाला जो डाला है अच्छे से सब्ज़ी में चला जाएगा, मिक्स हो जाएगा। देखिए सब्ज़ी बनके तैयार हो चुकी है। अब गैस का फ्लेम बंद कर देना है। अब धनिया पत्ती डाल देना है। अगर धनिया पत्ती ना हो तो पुदीना पत्ती भी डाल सकते हैं, ये भी बहुत टेस्टी लगती है। ये सब्ज़ी चावल रोटी के साथ सर्व कर सकते हैं, खाने में बहुत टेस्टी लगती है। आप लोगों को मेरी ये वीडियो पसंद आई तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा और अपने फैमिली मेम्बर दोस्तों के साथ शेयर कीजिएगा। एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा। आपको अपना कीमती समय देने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।